प्यारे विद्यार्थियों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का एक और नए वीडियो में। प्यारे विद्यार्थियों, आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कि वार्षिक परीक्षा पेपर कक्षा 9वीं अंग्रेजी विषय में आपसे कौन-कौन से क्वेश्चन पूछे जाएंगे। जी हाँ, बिल्कुल सही सुन रहे हो आप। चाहे आप किसी भी ज़िले से बिलोंग करते हो और आपके हाथ में चाहे कोई सा भी सेट आता हो, पर मैं आज जो आपको क्वेश्चन और आंसर बताने वाला हूँ, बिल्कुल आपसे परीक्षाओं में प्रत्येक सेट में यही क्वेश्चन पूछे जाएंगे और यही इनके आंसर आपको लिख कर आना है। तो वीडियो को बिल्कुल लास्ट तक जरूर देखिएगा, जिससे कि आपको पूरा क्वेश्चन पेपर आसानी से समझ में आ सके। तो वीडियो को पूरा का पूरा लास्ट तक जरूर देखिएगा, जिससे आपको पूरा सब कुछ समझ में आ सके। अगर आप वीडियो को स्किप करके देखोगे या आगे निकाल के देखोगे या कुछ भी आप आधा अधूरा वीडियो देखोगे तो आपको कुछ भी इसमें से समझ में आएगा नहीं। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जल्दी से सब्सक्राइब के बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और साथ ही बेल आइकन को भी दबा लें। तो प्यारे विद्यार्थियों, वैसे गणित विषय का पेपर आपका हो चुका है और मुझे आशा है कि आप सभी का पेपर बहुत ही अच्छा गया होगा, क्योंकि मेरे द्वारा जो चार सेट अपलोड किए गए थे सभी कुछ उसी में से पूछा गया है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि वार्षिक परीक्षा पेपर कक्षा 9वीं अंग्रेजी विषय का आपका कैसा क्वेश्चन पेपर आएगा, कितने सारे क्वेश्चन इसमें से आपसे परीक्षाओं में पूछे जाएंगे। वन बाई वन करके पूरा का पूरा सॉल्यूशन मैं आपको प्रोवाइड करवाने वाला हूं, तो इसलिए प्लीज़ आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट है कि पूरा वीडियो देखकर जरूर जाइएगा, जिससे कि आपको पूरा क्वेश्चन पेपर आसानी से समझ में आ सके। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते समझते हैं कि वार्षिक परीक्षा पेपर कक्षा 9वीं अंग्रेजी विषय का आपका क्वेश्चन पेपर कैसा आएगा, कितने सारे क्वेश्चन इसमें से आपसे परीक्षाओं में पूछे जाएंगे। वन बाई वन करके पूरा का पूरा मैं आपको सॉल्यूशन सहित बताने वाला हूं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि वार्षिक परीक्षा पेपर कक्षा 9वीं अंग्रेजी विषय का आपका कैसा क्वेश्चन पेपर आएगा, कितने सारे क्वेश्चन इसमें से पूछे जाएंगे। तो मैं सबसे पहले बता दूं कि आज जो मैं आपको क्वेश्चन बता रहा हूं ना, ये ऐसे क्वेश्चन है जो कि आपके पास में चाहे कोई सा भी सेट हो, सेट ए आए, बी आए, ई एफ आए, कोई सा भी सेट आपके पास में आ जाए, पर ये कोई जो क्वेश्चन मैं आपको बता रहा हूँ ना, बिल्कुल आपसे क्वेश्चन आंसर में यही क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो सबसे पहले आप मोबाइल स्क्रीन पर देख पा रहे हो, यहाँ पर मैंने क्वेश्चन भी शामिल किए हैं और उनके आंसर भी है। तो सब कुछ आप आसानी से पूरा देखते चलें। पहला क्वेश्चन आप यहाँ से नोट कर सकते हो, आपके पास में कोई सा भी सेट हो, चाहे मैं आपको बता रहा हूँ कि ये सभी सेट में आ चुके क्वेश्चन हैं और ये आंसर है, तो यानी कि आपको इन सभी को बहुत ही अच्छे से देखना है, चाहे आपके पास में कोई सा भी सेट आ जाए, सभी सेटों में क्वेश्चन आंसर आपसे पूछे जाएंगे। तो पहला वाला आप देख सकते हो, how old was Alvin when she went go to Royal Academy of Music. तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, when Alvin went there she was around seventeen years old. तो देखिएगा बहुत ही सरल आंसर है, इसको आपको बहुत अच्छे से याद कर लेना चाहिए। अगला देखते हैं क्वेश्चन नंबर दो, when was Alvin deafness notice, यानी कि एल्विन ने बहरेपन को कब महसूस किया? तो Elvin deafness was notice when she was eight year old, जब वो आठ साल का था तब ये बात पता चली थी। अगला देखते हैं, by whom was Elvin deafness notice, किसके द्वारा एल्विन को बहरा है ये ऐसा नोटिस किया गया? तो देखिएगा Elvin's deafness was notice by her mother, यानी कि उसकी मम्मी को पहले पता चला था कि एल्विन जो है बहरा है। अगला देखते हैं, when was Elvin deafness confirmed, Elvin का डेफनेस कंफर्म्ड कब हुआ, यानी कि एल्विन का बहरापन कब उसकी पुष्टि हुई? तो देखिएगा Elvin deafness was confirmed when she was eleven year old, तो जब वो ग्यारह साल का था तब ये कंफर्म हुआ। अगला देखते हैं, तो अगला आप यहाँ पे देख पा रहे हो who who spotted Elvin's potential, तो देखिएगा famous percussionist Ron Forbes spotted Elvin's potential. तो ये आपको ये इसका आंसर इस प्रकार से लिख लेना है। और आगे भी मेरे द्वारा जो क्वेश्चन आंसर आप सबको बताए जा रहे हैं, आपके पेपर में पूरे के पूरे क्वेश्चन और आंसर यही आपको लिख कर आना है, चाहे आपके पास में कोई सा भी सेट आ जाए, पर आपका जो क्वेश्चन नंबर नाइन के लेके टेन के लेके क्वेश्चन नंबर टेन से लेके सोलह तक के जो क्वेश्चन होंगे ना, उन सभी में आपको यही क्वेश्चन और आंसर देखने को मिलेंगे। यानी कि आपकी परीक्षाओं में आपके पास में चाहे कोई सा भी सेट आ जाए, उन सभी सेटों में यही प्रश्न उत्तर आपको देखने को मिलेंगे। तो आप पूरा का पूरा इस वीडियो को देखकर जरूर जाइएगा। अगला आप देख पा रहे हो यहाँ पर why did Aurangzeb ban playing of Pungi, यानी कि औरंगजेब ने पुंगी पर प्रतिबंध क्यों लगाया? तो देखिएगा इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। यहाँ से आप देख पा रहे हो Aurangzeb ban playing a pungi at is is shrill obscene unpleasant sound, यानी कि उसका जो उसको स्वर अच्छा नहीं लगता था। तो इस प्रकार से आपको पूरा ये याद कर लेना है। बिल्कुल मेरे द्वारा जो क्वेश्चन आंसर आप सभी को बताए जा रहे हैं, पूरे के पूरे आपके परीक्षाओं में यही क्वेश्चन आंसर आपको देखने को मिलेंगे। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं, तो अगली चीज़ों को देख लेते हैं। यहाँ से आप देख पा रहे हो, देखिएगा how is shehnai different from a pungi, यानी कि सेनाई सेनाई जो है पुंगी से कैसे अलग है। तो देखिएगा pungi has a shrill unpleasant sound, shehnai has a melodious sound. तो इस प्रकार से आपको ये याद कर लेना है। और अगला देख पा रहे हो where was shehnai played traditionally, तो ये देखिएगा सेनाई कब बजाई जाती है, shehnai traditionally played royal court, royal court में ये बजाई जाती है। अगला देखते हैं when and how did Bismillah Khan get his big break, यानी बिस्मिल्लाह खां को बिग ब्रेक कैसे मिला? तो देखिएगा with the opening of All India Radio Lucknow in nineteen thirty eight Bismillah Khan got his big break. तो इस प्रकार से ये आपको पूरा याद कर लेना है। आपके पास में अभी काफ़ी पर्याप्त समय है। अगर आपको आपके क्वेश्चन पेपर के दस क्वेश्चन नंबर दस से लेके सोलह तक का पूरा का पूरा अगर आपको याद करना है तो आप इन क्वेश्चन आंसर को ज़रूर बिल्कुल अच्छे से याद कर लीजिएगा। बिल्कुल आपसे परीक्षाओं में यही क्वेश्चन पूछे जाएंगे।
अगला आप यहाँ पे देख पा रहे हो, why was Kezia afraid of her father. तो देखिएगा, Kezia was afraid of her father as he never spoke to her with love. तो ये उनसे कभी भी प्यार से बात नहीं करते थे, इसलिए केजिया उनसे डरती थी। तो ये हो जाएगा who were the people in Kezia's family. तो देखिएगा यहाँ इसका राइट आंसर हो जाएगा the people in Kezia's family were her grandmother, her father and her mother. कितने लोग थे? ग्रैंड मदर यानी कि दादी थी, पिताजी थे और मम्मी थी, तीन लोग उसके परिवार में थे। अगला आपको यहाँ बताना है where, when and where was Albert Einstein born. कब और कहाँ पर जन्म हुआ अल्बर्ट आइंस्टाइन का, यह बताना। तो देखिएगा अल्बर्ट आइंस्टाइन वाज बोर्न चौदह मार्च अठारह सौ नवासी in the Germany city of Ulm. तो इस शहर में उनका जन्म हुआ था, ये आपको याद रखना है। और उसी के नीचे यहाँ से आपसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे, देख सकते हो आप, what did Einstein playmate call him. Einstein के जो प्लेमेट्स थे, खेलने वाले मित्र, उनको क्या कहते थे? ब्रदर बोरिंग। क्या कहते थे? ब्रदर बोरिंग कहते थे उनको। तो ये आपको याद कर लेना है। अगला देखते हैं, what was Einstein highly gifted in. तो देखिएगा इसका राइट आंसर हो जाएगा he was highly gifted in the mathematics. तो ये आपको याद कर लेना है। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि मेरे द्वारा जो क्वेश्चन आंसर यहाँ पे बताए जा रहे हैं, आपका ये कोई सा भी सेट हो, चाहे आप किसी भी ज़िले से इस वीडियो को देख रहे हो, आपके सभी ज़िलों में सभी सेटों में क्वेश्चन आंसर आपसे पूछे जाएंगे। मैं तो आपको ये कह रहा हूँ कि क्वेश्चन आंसर को इसके अलावा आपको कुछ भी नहीं करना है। आपका जो क्वेश्चन नंबर दस होगा ना पेपर में, उसमें दस, ग्यारह, बारह, तेरह और इस प्रकार से सोलह तक के जो क्वेश्चन होंगे उन सभी में यही क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे। तो बिल्कुल आपके पास में अभी काफ़ी पर्याप्त समय है, इतना जल्दी वीडियो इसलिए मैं बना रहा हूँ, चाहता तो मैं परीक्षा के रोज़ भी ये बता सकता था, पर फिर आपको टाइम नहीं मिलता याद करने का। तो आप सभी लोग इसके जल्दी से जल्दी स्क्रीनशॉट लेते चले और इनको याद जरूर कर ले आप अच्छे से। अगला दिया गया है when was Einstein award the Nobel Prize and for what. तो देखिएगा Einstein was awarded the Nobel Prize for physics in nineteen twenty one. तो ये आपको लिख लेना है। अगला दिया गया है what should sound did the doctor hear in the lesson the snake and the mirror. तो ये देखिएगा the doctor heard the creeping sound. तो ये आपको याद कर लेना। देखिएगा बहुत ही सरल सरल क्वेश्चन मेरे द्वारा बताए जा रहे हैं, इनके उत्तर आप आसानी से एक ही बार में पूरा याद कर सकते हो। यहाँ से आप अगला देख पा रहे हो what did the doctor think about the sound of heard. तो ये भी आपको अच्छे से याद कर लेना है। देखिएगा क्या लिखा है, the doctor thought that it was the sound of the rats. तो ये आपको याद कर लेना है। अगला दिया गया है how many time did the doctor hear the sound, he heard it four times. कितनी बार सुना उसने वो साउंड? पाँच, चार बार। Where was the Abdul Kalam house. तो देखिएगा ये भी आपको याद कर लेना है, Abdul Kalam house was in Rameswaram. कहाँ पर था? रामेश्वरम में उनका घर था। तो ये आप इसको बिल्कुल अच्छे से याद कर लीजिएगा, चाहे आप किसी भी जगह से इस वीडियो को देख रहे हैं, पूरे के पूरे क्वेश्चन आपसे इसी प्रकार से पूछे जाएंगे। अगला आप देख पा रहे हो यहाँ पर what do you think Dinamani is the name of. तो Dinamani was the name of the newspaper.
अगला, how did Abdul earn his first wages, तो देखिएगा he earn his first wages becoming a helping hand of the cousin, तो ये आपको याद कर लेना है। What was the characteristic of the interact, तो ये पूरा आपको याद कर लेना है। उसी के नीचे ये जो क्वेश्चन दिया गया है, what was the German reel in the often playback, तो ये भी आपको याद कर लेना है। उसी के नीचे क्वेश्चन दिए गए हैं, तो आप सभी लोगों को इन क्वेश्चन आंसर को बहुत ही अच्छे से याद कर लेना है। खासकर ये जो दिया गया है यहाँ से, जैसे कि who who is Mar Maria Sharapova, Maria Sharapova कौन थी, तो देखिएगा Maria Sharapova is a Russian tennis player, ये आपको अच्छे से याद कर लेना चाहिए। और उसी के नीचे क्वेश्चन आपसे पूछे गए हैं, why did Maria Sharapova mother not got with her US, तो देखिएगा she did not go to her US due to the visa restriction, तो ये आपको याद कर लेना है। What motivate Maria Sharapova to keep going, तो ये आपको याद कर लेना है। Who was Bruno, ये भी आपको याद कर लेना है, Bruno was a baby bear. तो ये बिल्कुल छोटे छोटे क्वेश्चन तो यार आप वैसे ही याद कर सकते हो, आप यहाँ से देखिएगा। वा was Bruno loving playful pet, तो देखिएगा yes Bruno was a loving playful pet. What accident befell Bruno, Bruno ate poison and was paralyse, तो देखिएगा ब्रूनो ने क्या खा लिया था, जहर खा लिया था और पैरालाइज हो गया था, यानी कि उसको लकवा आ गया था। और आगे क्वेश्चन आपसे पूछे गए हैं, देखिएगा what is the grade of the profession, देखिए the grade प्लेविड, तो ये आपको पूरा याद कर लेना है। और उसी के नीचे क्वेश्चन आपसे पूछे गए हैं, तो ये भी आपको याद कर लेने हैं। तो दोस्तों ये जो मैंने मेरे द्वारा क्वेश्चन आप सबको बता दिए गए हैं, बिल्कुल ही सरल तरीके से मैंने आपको अच्छे से एक्सप्लेन करके बता दिया है। आप यहाँ से देख सकते हो कितने कितने सरल क्वेश्चन हैं, इनको आप एक ही बार में पढ़ के याद कर सकते हो पूरे के पूरे। तो आप सभी लोग इन क्वेश्चन को ज़रूर याद कर लें। अब मैं आपको बता दूं, आपकी समस्या का समाधान मेरे द्वारा कर दिया गया, यानी कि आपको अब कोई सा भी सेट आए आपको डरने की आवश्यकता नहीं है। आप सिर्फ इन क्वेश्चन आंसर को अच्छे से याद कीजिएगा। आपके पास में जो भी सेट आएगा सभी सेटों में ये क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे, किसी में ये आ जाएंगे, किसी में ऊपर वाले आ जाएंगे। तो आप सभी लोग इतने ज़रूर अच्छे से याद कर लो। बिल्कुल आप रियल पेपर के चक्कर में मत फंसो, क्योंकि चक्कर पता ये है कि आपको एक रियल पेपर मिल जाएगा, हो सकता है कि आप ज़िले में हो कि जिस ज़िले से हो वो आपको नहीं मिल पाएगा, क्योंकि इस बार जो है ना सेटों में पेपर बन के आ रहे हैं, तो इन पेपरों के चक्कर में आप फेल और हो जाओगे। इससे अच्छा ये है कि आपको मेरे द्वारा जो क्वेश्चन आंसर बताए जा रहे हैं आप सभी लोग इनको अच्छे से नोट ज़रूर कर लीजिएगा, जिससे कि आपकी तैयारी अच्छे से हो सके। बिल्कुल आपके पास में चाहे कोई सा भी सेट मिले आपको यही क्वेश्चन आंसर आपसे परीक्षाओं में पूछे जाएंगे। और पेपर देने के बाद में आप मुझे इस वीडियो पर कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि सर आपने जो बताया था वो क्वेश्चन कितना है, क्या सारे आए या कितना है। बिल्कुल मैं आपको इस बात की हंड्रेड परसेंट गारंटी दे रहा हूँ, क्योंकि आपके जो पेपर बनाए गए हैं ना इसी जगह से बनाए गए हैं, पूरे के पूरे जो है ना इसी जगह से। मैं जो आपको जिस पीडीएफ को बता रहा हूँ ना इसी पीडीएफ में से उसमें क्वेश्चन आंसर पूरे रखे गए हैं। तो आप सभी लोग इनको ज़रूर अच्छे से याद कर लीजिएगा। जल्द ही मैं आपको ये भी बता दूंगा कि पैसेज कौन-कौन से आएंगे और आपको क्या-क्या और करना है। तब तक आप इन क्वेश्चन आंसर को याद ज़रूर कर लें।
क्वेश्चन आंसर जो है ना आपके पेपर में 10 नंबर से लेके 16 नंबर तक के क्वेश्चन में आपको ये देखने को मिलेंगे। तो इसी के साथ में मैं आप सबको वार्षिक परीक्षाओं के लिए शुभकामनाएं देता हूं और इस वीडियो से विदा लेता हूं। नमस्कार।